ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। मातृसत्ता विशेषांक सितंबर 2002 अखंड ज्योति के आज के प्रस्तुत है। मातृत्व का आंचल बढ़ता ही चला गया। वन्दनीया माता जी के इस अंक में, जो मातृसत्ता विशेषांक में उनका जीवन परिचय जीवनी छपी है सितंबर 2002 में, उसमें आज का की कड़ी है मातृत्व का आंचल बढ़ता ही चले गया। मातृत्व के विस्तार की सजल संवेदना की छुअन से आने जाने वाले बरबस अभिभूत हो जाते थे। अखंड ज्योति संस्थान में आकर उन्हें हमेशा ऐसा लगता जैसे वे अपनी सगी माँ के पास आए हैं। इनमें से कईयों को माताजी अपनी सगी माँ से कहीं बढ़कर लगती। वे अनुभव करते कि सगी माँ तो फिर भी कभी थकान, परेशानी अथवा कर्तव्य कार्य व्यवस्थावश अपने बच्चों को नजर नज़रअंदाज कर देती हैं, लेकिन माताजी का प्यार कभी कम नहीं पड़ता। सगी माँ बच्चों के बड़े हो जाने पर उन पर उतना ध्यान नहीं देती, पर माता जी के लिए बच्चे सिर्फ बच्चे हैं, वे छोटे हों या बड़े, वे जैसे अपने बच्चों की सार संभाल के लिए लिए ही अवतरित हुई हैं। घर परिवार के दायित्व और कार्यालय के कामकाज की व्यस्तताएँ कितनी भी क्यों न होती, परंतु माता जी के मातृत्व का आंचल कभी भी छोटा न पड़ता। दिनों दिन उसका विस्तार व्यापक होता जा रहा था। इन्हीं दिनों उन्होंने ओम प्रकाश एवं दया के जीवन को संवारा। सतीश, मृत्युंजय शर्मा एवं शैलो शैलबाला भी बड़े हो रहे थे। उनकी पढ़ाई लिखाई की देखभाल भी उन्हें ही करनी पड़ती थी। बच्चों में जैसा कि अक्सर होता है, उनमें चंचलता, नटपट नटखटपन की बहुलता होती है। उनके इन बच्चों में भी यही बात थी, लेकिन बच्चों को मारने पीटने पर माताजी का विश्वास बिल्कुल भी न था। उनका मानना था कि बच्चों को बिना थके प्यार से समझाते रहना चाहिए। जिस दिन उन्हें औचित्य समझ में आ जाता है, वे शरारत करना छोड़ देते हैं। हालाँकि यह स्थिति कहने में जितनी आसान और साधारण लगती है, करने में उतनी ही जटिल और परेशानी पैदा करने वाली है। इसमें बड़े धैर्य एवं ममता की ज़रूरत पड़ती है और कभी-कभी कठिन पलों से भी गुजरना पड़ता है। माता जी के मातृत्व को ऐसे पलों का सामना करना पड़ा।
माताजी के मातृत्व को भी ऐसे पलों का सामना करना पड़ा। वह मार्च उन्नीस सौ इक्यावन का समय था। ओम प्रकाश की इंटर की परीक्षाएँ चल रही थीं। अंग्रेजी का दूसरा पेपर सेकंड मीटिंग में था। वे अपने कमरे में बैठे पढ़ रहे थे। लगभग सुबह के साढ़े सात बजे होंगे। अब्दुल लतीफ़ ट्रेडिल मशीन चला रहा था। माताजी के संबंधियों में से एक चंदा कंपोज कर रहे थे। इतने में सतीश ऊपर आए और उनने अपना हाथ अचानक मशीन के दांतों में डाल दिया। इतने में सतीश ऊपर से आए और उनने अपना हाथ अचानक मशीन के दांतों में डाल दिया। भैया, चंदा काफ़ी ज़ोर से चिल्लाए। ओम प्रकाश भागे भागे आए, भागे भागे आए। उन्होंने देखा सतीश चुप हैं। उठाकर गोद में ले लिया और सिर पर हाथ फेरा। उनको ऐसा लगा कि शायद चोट सिर में लगी। तभी चंदा ने लगभग सुबकते हुए कहा, भैया हाथ। हाथ देखने पर पता चला कि हथेली आधी पलट गई है, उंगलियां लटक रही थीं। इस हृदय विदारक दृश्य को देखकर उन्होंने ताई जी और माता जी का आवाज़ दी। दोनों भागी भागी आईं। इतने देर में ओम प्रकाश का नेकर बनियान दोनों खून से तर हो चुके थे। मथुरा के सिविल सर्जन एस के मुखर्जी को दिखाया गया। उन्होंने सलाह दी, आगरा ले जाओ। मुखर्जी साहब ने आशंका भी व्यक्त की कि कहीं हाथ न काटना पड़ जाए। परम पूज्य गुरुदेव इसी बीच आ गए। उनके साथ रघुनाथ अग्रवाल, श्यामलाल और कंपाउंडर जगदीश के भाई लक्ष्मण भी थे। दवा पट्टी की जा चुकी थी। इंजेक्शन भी लग गया था, लेकिन सतीश को बेहोशी आ गई थी। सभी सोच विचार में थे क्या किया जाए। तभी माताजी ने डॉक्टर मुखर्जी से कहा, डॉक्टर साहब, भगवान पर भरोसा रखकर यहीं जो कुछ कर सकते हो कीजिए। पूज्य गुरुदेव ने भी माताजी के इस कथन में हामी भरी। ऑपरेशन किया गया। माताजी धैर्य के साथ ऑपरेशन रूप के बाहर खड़ी रहीं। थोड़ी थोड़ी देर बाद ऑपरेशन समाप्त हुआ। मरीज को वार्ड में ले जाया गया। काफ़ी दिनों के बाद स्थिति में सुधार आया। इस घटना के चिन्ह अभी भी मृत्युंजय शर्मा के हाथ पर हैं, परंतु माताजी का ममत्व बढ़ता गया। वे बड़े धीरज के साथ बच्चों के व्यक्तित्व को गढ़ती रहीं। माताजी के ममत्व के इस दायरे में उन दिनों भी अगणित थे। उनके लिए जितने प्यारे सतीश और शैलव थे, उतना ही प्यारा अब्दुल लतीफ़ था। यह मुसलमान युवक अखंड ज्योत संस्थान में मशीन मैन था। पत्रिका की छपाई का कामकाज देखता था। अपने परिवार के सदस्यों के साथ माताजी इसके भी खाने की व्यवस्था किया करती थी। बड़े नियम से वह बीच बीच में चाय नाश्ते के लिए पूछ लेती। उनका यह व्यवहार कभी कभी आने वाले संबंधियों का खर जाता। उनमें से कोई कोई कभी कभार कह देते, अब्दुल लतीफ़ की भोजन की व्यवस्था करना बुरा नहीं है, पर आपको कम से कम उसके बर्तन तो अलग रखने चाहिए। आखिर हम लोग ब्राह्मण हैं, कुछ तो आचार विचार आपको मानना चाहिए। संबंधियों की इस बात के उत्तर में वह कहती हैं, आचार विचार का मतलब छुआछूत नहीं होता। इसका मतलब यह है कि हम अपने विचारों और कार्यों में कितने पवित्र और निर्दोष हैं। उनकी ये बातें किसी को समझ में नहीं आती। उनके द्वारा काफ़ी कुछ समझाने के बावजूद संबंधियों के आग्रह यथावत बने रहे।
वे अपनी रूढ़िवादी पर पुरातन मान्यताओं को उन पर थोपने की कोशिश जब तब करते रहते। संबंधियों के इस बढ़ते आग्रह पर एक दिन उनके यहाँ काम करने वाले एजू ने भी उन्हें समझाया, आखिर आप सबकी बातें मान क्यों नहीं लेती? ठीक ही तो कहते हैं वे सब, जो कुछ भी हो, है तो वह मुसलमान ही। उसके लिए बर्तन अलग कर देने में बुराई ही क्या है? एजू की इन बातों ने माताजी को व्यथित कर दिया। वे उठकर दूसरे कमरे में गईं, जहाँ अभी तक अब्दुल लतीफ़ के जूठे बर्तन रखे थे। उन्होंने उन बर्तनों को अपने हाथों से उठाया और बर्तन मांजने वाली जगह पर ले आईं। एजू अभी कुछ और सोच समझ पाती, इसके पहले वह उसे संबोधित करते हुए बोली, इतने तुम इतने दिन दिन तुम मेरे पास रहीं पर तुम मुझे समझ नहीं पाई। अरे मैं सिर्फ माँ हूँ, हिंदू की भी माँ, मुसलमान की भी माँ। मेरे लिए जैसे ओम प्रकाश और सतीश हैं वैसे ही यह अब्दुल लतीफ़ है। उनकी इन बातों को सुनकर एजू हतप्रभ रह गईं। उसे थोड़ी देर तक समझ ही नहीं आया कि वह क्या बोले। जब तक वह कुछ बोलती तब तक तो माताजी ने अब्दुल लतीफ़ के जूठे बर्तन अपने हाथों से धो डाले। एजू को लगा जैसे वह कोई मानवी नहीं देवी हों। थोड़े दिनों के बाद पता नहीं किस तरह इस बात का पता अब्दुल लतीफ़ को भी लगा। सब कुछ सुनकर उसकी आंखों में आंसू आ गए। उसके आ, उसने आंसुओं से छलकती आंखों के साथ उन्हें हाथ जोड़कर प्रणाम करते हुए कहा, माँ आप सचमुच माँ हैं। आपका दर्जा फरिश्तों से भी ज़्यादा बुलंद है। आप फातिमा बी की तरह मुकद्दस हो। वह हाथ जोड़े ऐसी न जाने कितनी बातें उनके सामने भाव विह्वल स्वर में कहता रहा। जब वह वहाँ से चली गईं तो उसने उस जगह को की धूल अपने सिर माथे पर लगाई और वहाँ लेटकर प्रणाम किया। मातृत्व के इस अनंत विस्तार का परिचय किन्हीं विलक्षण क्षणों में वह स्वयं भी दे देती थी। एक बार एक प्रखर गायत्री साधक राम सजीवन अखंड ज्योति संस्थान आए। पिछले कुछ वर्षों से वे कई कठोर व्रतों का पालन करते हुए गायत्री अनुष्ठान कर रहे थे। अखंड ज्योति संस्थान आने पर उन्हें माताजी के द्वारा परोसे हुए भोजन को खाने का सौभाग्य मिला। भोजन करते समय माताजी की एक झलक पाकर वे अपनी किन्हीं अनुभूतियों में डूब गए। अचानक जान न जाने क्यों उनके मुख से निकला, माँ तुम किस तरह की माँ हो? इस प्रश्न के उत्तर में माताजी बोली, माँ इस या उस तरह की नहीं होती, माँ तो सिर्फ माँ होती है। फिर वह धीरे से बोली, मैं सचमुच की माँ हूँ बेटा, गुरुदेव की पत्नी के रूप में माँ नहीं, केवल सतीश और शैलों की माँ नहीं, मैं सबकी माँ हूँ। माता जी के इन वचनों को सुनकर गायत्री के प्रखर साधक राम सजीवन को लगा जैसे कि आज वह गायत्री के तत्व और सत्य का साक्षात कर रहे हैं। गायत्री माता ठीक उनके सामने खड़ी हैं। बाद में उन्हीं की सक्रिय प्रेरणा से तो गायत्री तपोभूमि का निर्माण हुआ। अखंड ज्योति, सितंबर 2002। ओम शांति शांति शांति।